बिछड़ा हुआ राजकुमार, साहस और आत्मविश्वास की कहानी, एक समय की बात है, एक सुन्दर राज्य में आयान नाम का एक राजकुमार रहता था, आयान बुधिमान, साहसी और दयालू था, एक दिन राज्य पर दुश्मनों ने हमला कर दिया और भयंकर युद्ध नहीं हारी, उसने अपने दिमाग का उपयोग करके खाने के लिए फल और पानी के लिए नदी ढूंडी, एक राज जब आयान थका हारा एक पेड के नीचे सो रहा था, तो एक बुढ़ा साधू वहां से गुजरा, साधू ने आयान को देखा और उसकी मदद करने का साधू ने उसे सिखाया कि सची शक्ती आत्मा में होती है न कि बाहरी वैभव में, कुछ महीनों बाद आयान पूरी तरह से मजबूत और आत्म विश्वासी बन गया, उसने साधू से आशीरवाद लिया और अपने राज्य को वापस पाने के लिए रवाना हो गया, अपने ज्यान और साहस से आयान ने दुश्मनों को परास्त किया और राज्य को पुनह प्राप्त किया, राज्य में वापस आने पर आयान ने सभी को अपने अनुभवों से सीखने का संदेश दिया, उसने राज्य में शांती और समृधि स्थापित की, आयान ने अपने राज्य क के लोगों को सिखाया कि जीवन में चुनोतियां उसाती हैं, लेकिन सच्ची हिम्मत और द्रढ़ता से उन्हें पार किया जा सकता है। इस तरह बिछडा हुआ राजकुमार न केवल अपने राज्य को वापस पाया, बलकि अपने अनुभवों से एक बहतर और समझदार शासक भी बन गया। कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है कि आत्मविश्वास, साहस और धैर्य से हम किसी भी कठिनाई को पार कर सकते हैं।